क्या ocd वालों को बच्चे पैदा करने चाहिए या नहीं करने चाहिए? मैं Rajender Jodhpuria आज की इस वीडियो में इस रहस्य से भी पर्दा उठाने वाला हूं कि जिनको ocd है, चाहे ocd कंटेमिनेशन ocd हो, रिलीजियस ocd हो, प्योर ऑफ होम ocd हो, चेकिंग वाली या किसी बीमारी से डर वाली ocd हो जिसमें रेबीज और HIV का डर मुख्य रहता है। अगर आपको ocd है और आप एक महिला हैं और आपकी शादी हो चुकी है लेकिन अभी बच्चे पैदा नहीं किए हैं, तो आप एक बार बच्चे पैदा करने का प्लान पोस्टपोन कर दीजिए, क्योंकि जब तक आप अपनी ocd को ठीक नहीं कर लेते तब तक आप बच्चे पैदा करने की गलती ना करें। अगर आपने गलती की तो इसके परिणाम क्या होंगे वो जान लीजिए। ऐसे में सबसे पहले तो आपको सेक्सुअल रिलेशन बनाने में दिक्कत आएगी। जिनको भी कंटेमिनेशन ocd है, HIV वाली ocd है, उनको सेक्सुअल रिलेशन बनाने में बहुत दिक्कत आती है, बड़ी मुश्किल से वो रिलेशन बना पाते हैं। उसके बाद ocd वाली महिला अगर गर्भवती हो जाती है तब भी वो अपनी प्रॉपर केयर नहीं कर पाती है, वो सारा दिन साफ सफाई में ही उलझी रहती है, उसके मन में विचार आते रहते हैं और प्रेगनेंसी में दवाइयों का इस्तेमाल भी बड़ी सूझबूझ के साथ करना पड़ता है। तो ऐसे में दुविधा बहुत हो जाती है महिलाओं को। और अगर बच्चे हो जाते हैं तो उनकी पोटी साफ करनी होती है, उनकी साफ सफाई करनी होती है, उसमें बहुत झंझट होता है, बहुत तकलीफ होती है उन माओं को जिनको ocd है। मैं उनका दर्द समझता हूं कि कितने दर्द में वो जी रही है और परिवार का वह रिश्तेदारों का सपोर्ट भी उसे मिलता नहीं है। लोग तो उसे यही कहते हैं कि ये वहम कर रही है, नखरे कर रही है, ईगोइस्टिक है, इस ये तो पता नहीं इतनी साफ सफाई के पीछे क्यों पड़ी रहती है, हमें देखो हमें तो कुछ नहीं होता, हमने तो ये कर दिया वो कर दिया। तो कंपैरिजन होता है और ocd वाली वाली महिला के इमोशन को, फीलिंग्स को कुचल दिया जाता है। तो इसमें वो ऐसे में ocd और ज़्यादा गंभीर हो जाती है। यही कंडीशन पुरुष की होती है। जिन पुरुषों को ocd है उनका भी इमोशनली सपोर्ट बहुत कम हो जाता है, लेकिन पुरुष कुछ हद तक अपने बाहरी दोस्तों से बात कर लेते हैं, बाहर चले जाते हैं, लेकिन महिलाओं के लिए परेशानी ज़्यादा होती है। अगर आपको ocd है तो आप बच्चे पैदा करने का प्लान पोस्टपोन कर दें। आपको करना क्या है कि सबसे पहले काउंसलिंग थेरेपी के द्वारा ocd का प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना है। जब आप पूरी तरह से ठीक हो जाएं, ocd गायब हो जाए, फिर आप बच्चे पैदा करेंगे तो वो बच्चे आपके हेल्दी भी होंगे, वरना बच्चे आपके देखेंगे क्या, आप हाथ धो रही हैं, आप सब साफ सफाइयाँ कर रही हैं, आप चीज़ों से डर रही हैं, आपके मन में विचार आ रहे हैं, तो बच्चा लर्न करता रहेगा। छोटा सा बच्चा चाहे एक महीने का हो, दो महीने का हो, मनोवैज्ञानिक और हिप्नोटिस्ट तो यहाँ तक कहते हैं कि जो बच्चा पेट में है वो भी समझता है, उसे भी सारी इंफॉर्मेशन रहती है, तो आपकी ocd की इंफॉर्मेशन भी उसके पास पहुंच जाएगी और उसके अंदर ocd होने की संभावना बहुत बढ़ जाएगी। तो बच्चा आपको देखेगा, आपके व्यवहार को देखेगा, ऑब्जर्व करेगा, तो वो भी ocd का शिकार हो सकता है। तो कभी भी ocd ठीक होने से पहले बच्चे पैदा करने की भूल ना करें। ये मेरा व्यक्तिगत मत है और आपको सुझाव भी है। अगर आप इलाज चाहते हैं तो ऑनलाइन और ऑफलाइन इलाज संभव है। Hypnotherapy, CBT therapy, mindfulness therapy और गीता थेरेपी के द्वारा ocd का इलाज 100% हो जाता है। अगर ये बात आपके खाने में बैठ गई तो बल्ले बल्ले, नहीं बैठी तो थल्ले थल्ले, फिर भी थल्ले थल्ले की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आप ऑनलाइन Psychoguru टीम से बात करके थल्ले थल्ले को बल्ले बल्ले में बदल सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन Psychoguru टीम से बात करते हैं तो आपकी ocd को भगाना हमारी जिम्मेवारी है। धन्यवाद।